नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। ये पत्र कल से वायरल हो रहा है और शायद आप लोग तक पहुंच चुका होगा। जिन लोगों को इसकी जानकारी नहीं है उनके लिए यह वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है और जिन्होंने ये पत्र पढ़ा है उनके लिए भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि किस बात को किस तरीके से समझना चाहिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी चीज़ के पढ़ने में। तो पहले पूरी बात पढ़ेंगे फिर देखेंगे। तो देखिए, सबसे पहले प्रेषक हैं सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज द्वारा, और विषय क्या है कि तो माननीय मुख्यमंत्री जी के कार्यालय से प्राप्त संदर्भ संख्या के संबंध में। अब कृपया उपयुक्त विषय आई जी आर एस संदर्भ संख्या के माध्यम से आप द्वारा प्रशा की गई है कि 8 जून को मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी ने जो रिक्त पदों का डाटा मांगा था, तो बेसिक शिक्षा विभाग द्वारा जो 45,000 प्राथमिक shikshak bharti की खबर चल रही है कि डाटा प्राप्त हुआ है, वह क्या सच है, जो सभी अखबारों और आज तक news चैनल ने भी दिखाया, बताने का कष्ट करें कि सही या गलत। तो संदर्भ गृहीत करते प्रकरण के संबंध में अवगत कराना है कि उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद के अधीन संचालित परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में सहायक अध्यापक के पदों पर चयन एवं नियुक्ति की कार्यवाही तद विषयक निर्गत शासनादेश एवं उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा अध्यापन अध्यापक सेवा नियमावली उन्नीस सौ इक्यासी अद्यतन संशोधित में निहित प्रवा प्रावाधिनुसार माफ करिएगा नियम अनुसार संपादित की जा रही है। अब वर्तमान में शासन की अधिसूचना संख्या दिनांक 21 अगस्त 2023 द्वारा उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग अधिनियम 2023 का गठन किया जा चुका है। संप्रति परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में भी सहायक अध्यापक के पद पर चयन की कार्रवाई उक्त नवीन आयोग द्वारा की जाएगी। कृपया उक्त से अवगत होने का कष्ट करें। आप देख सकते हैं भवदीय सुरेंद्र कुमार तिवारी सचिव हैं। अब इसके दो अर्थ निकलते हैं। सबसे पहला अर्थ कि रिक्त पदों की संख्या लगभग पैंतालीस हज़ार है। दूसरी बात, क्या पैंतालीस हज़ार पर भर्ती की कोई चर्चा है? तो चर्चा तो अभी नहीं है, क्योंकि इस बात को फुल स्टॉप लगा दिया ये कहकर कि भाई जो शिक्षा सेवा चयन आयोग है उसके द्वारा ही प्राथमिक शिक्षकों में शिक्षकों की भर्ती होनी है। और आप जानते हैं कि जो शिक्षा सेवा चयन आयोग बनाया गया है उसमें अभी भी स्थायी अध्यक्ष नहीं है, और उस जो आपका नया आयोग बनना है उसके सामने फ़िलहाल दो लगी हुई भर्तियां हैं, जो असिस्टेंट प्रोफेसर वाली है और एक टीजीटी पीजीटी, क्योंकि इनके फॉर्म भरे जा चुके हैं, इनका नोटिफिकेशन आउट है, इनका सिर्फ अब एग्ज़ाम होना बचा है और करीब डेढ़ दो साल के ऊपर हो चुका है, ना ये एग्ज़ाम हुए हैं ना इन पर कोई भी सूचना आ रही है। तो अगर आयोग बनता भी है तो इस आयोग के सामने सबसे पहले इन दो परीक्षाओं को कराना चुनौती होगी, क्योंकि इनके फॉर्म कंप्लीटेड हैं, सिर्फ और सिर्फ एग्ज़ाम डेट क्लियर करके एग्ज़ाम कराना है। तो उसके बाद जब ये क्लियर हो जाएंगे उसके बाद ही बेसिक में कोई भर्ती देखने के लिए मिलेगी। तो फ़िलहाल साफ बात फुल स्टॉप लगा दिया गया है कि अभी कोई भर्ती नहीं है। जो आयोग है वो भर्ती कराएगा और आयोग अभी पूरा नहीं है और आयोग पूरा होगा, जो, जो लटकी हुई भर्तियां हैं उनको कंप्लीट कराने के बाद वो बेसिक की तरफ देखेगा। लेकिन पैंतालीस हज़ार जो एक आपको नमूना मिला है, जो एक संख्या मिली है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। अब ये देखने वाली बात है कि जब भी आयोग तैयार होगा प्राथमिक में भर्ती कराने के लिए तो रिक्तियों की संख्या या पदों की संख्या पैंतालीस हज़ार ही देखने को मिलेगी, उससे ज़्यादा मिलेगी या उससे कम मिलेगी, क्योंकि पद चाहे एक लाख खाली हों, पद चाहे चालीस हज़ार खाली हों, पद चाहे दो लाख खाली हों, ये टोटली सरकार के ऊपर डिपेंड करता है कि वो किस प्रकार से और कितनी बड़ी भर्ती कराएंगे। ये आप चैलेंज नहीं कर सकते कि एक लाख पद खाली हैं तो सत्तर हज़ार भर्ती निकाल दीजिए, क्योंकि ये टोटल डिस्क्रिशन है, टोटल उनका आ, मन है या उनके ऊपर आता है कि वो कितनी भर्ती कितने प्रकार से कितने बार में कैसे कैसे करवाएं, उस पर हम सवाल नहीं उठा सकते क्योंकि वो परीक्षा कराने वाली एजेंसी डिसाइड करेगी। तो लेकिन फिर भी एक बात ध्यान रखिएगा, ये पैंतालीस हज़ार का जो आंकड़ा बाहर है वो बहुत इंपॉर्टेंट आंकड़ा है। क्यों? जब भी भर्ती हो तो ये अब आप लोग का कर्तव्य है या आप लोग का काम बन गया है कि भर्ती की जब सुगबुगाहट आए, आयोग तैयार हो जाए, भर्ती की बात चलने लग जाए तो लड़ झगड़ के इसको बढ़वाएं। पैंतालीस हज़ार से ज़्यादा की संख्या रहेगी तो भर्ती बड़ी हो जाएगी और भर्ती बड़ी हो जाएगी तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को इसमें हिस्सा लेने का मौका मिलेगा। लेकिन मैं अपने चैनल से हमेशा एक बात कहता आया हूँ और आज भी कहूँगा कि कभी भी ये पैंतालीस हज़ार, पचास हज़ार, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार की भर्ती ना निकाली जाए। हर वर्ष बीस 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 हज़ार करके ही भर्ती निकाली जाए ताकि जो नए बैच बने। अभी आप देख सकते हैं बीटीसी और बीएड के जो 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 सत्र चल रहा है, जो जो और सत्र बीत गया है, उसमें सीट्स खाली जा रही हैं, मतलब विद्यालय शून्य है, वहाँ पर एक भी एडमिशन नहीं हो रहा है। वो इसी वजह से हो रहा है क्योंकि इतने लंबे गैप तक कोई भर्ती ही नहीं आती है। तो ये चीज़ को देखना पड़ेगा सरकार को कि हर वर्ष ऐसे भर्ती निकलेंगी दस हज़ार बीस हज़ार, तो जो कॉलेजेस हैं उनमें भी बच्चे दिखेंगे, कोर्स के प्रति लोग जागरूक रहेंगे, अच्छे बच्चों का चयन होगा, नए शिक्षक और अच्छे शिक्षक मिलेंगे। और जो एक व्यवस्था है कि एक भर्ती आती है तो उसमें पचासों लोगों का रोज़गार जुड़ जाता है, कोचिंग से लेकर चाहे घर किराए पे देने वाला हो और चाहे कॉपी किताब बेचने वाला हो और चाहे बड़ी बड़ी कोचिंग्स क्यों ना हो, सबका रोज़गार जुड़ जाता है। तो उम्मीद है सरकार इस पर ज़रूर ध्यान दे, बड़ी बड़ी भर्ती ना निकाल कर हर वर्ष भर्ती निकाले ताकि बच्चों में भी एक जागरूकता रहे, बच्चों में एक लगन रहे और उनको पढ़ते रहें और हर बच्चे को नौकरी भी समय पर मिलती रहे। लास्ट तक वीडियो देखिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।